नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Worlds Green में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सरसों की बम्पर पैदावार देने वाली काली हाइब्रिड सरसों की सीड्स के बारे में, जिनकी आप बुआई करके अच्छी पैदावार ले सकते हैं और उनमें तेल की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा होती है। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस लिस्ट में जो पहला नाम आता है वो आता है shaktivardhak कंपनी की S V J H eighty four. ये Hybrids Seeds है। अगर इस वैरायटी के उत्पादन की बात करें तो इसके उत्पादन की क्षमता जो होती है बारह से चौदह क्विंटल पर एकड़ आप इसकी बुआई करके उत्पादन ले सकते हैं। शाखाएँ की बात करें, फुटाव सबसे ज़्यादा होता है इसमें, शुरू से ही फुटाव स्टार्ट हो जाता है इनके। फलियाँ बड़ी मजबूत होती है इनकी, इसी वजह से इनकी फलियाँ तिड़कने के बाद इनका दाना झड़ता नहीं है। मौसम की बात करें तो इस वैरायटी पे पाले का असर बहुत कम ही होता है। इस वैरायटी के पौधे की एक फली के अंदर 18 से 22 दाने होते हैं और दानों में वजन होता है। इस वैरायटी के पौधे पर फलियां ज़्यादा लगती है, यानी फलियों की जो संख्या आती है एक पौधे के ऊपर 180 से 220 फलियां इसमें आ जाती हैं। बीमारी की बात करें तो ये रोग प्रतिरोधक क्षमता वाला किस्म है, यानी इसमें सफ़ेद रतवा रोग नहीं लगता है। समय बात कर लें पकने कितने समय में पक के तैयार हो जाती है ये वैरायटी, 135 से 140 दिन में ये पक के तैयार हो जाती है। बुआई का समय कब है? अक्टूबर महीने में आप इसकी बुआई कर सकते हैं, यानी अक्टूबर के पहले हफ्ते में ही आप इसकी बुआई कर दीजिए और इससे बम्पर पैदावार ले सकते हैं। ये काली सरसों है आपकी, इसका रंग काला होता है बीज का। पौधे की ऊंचाई आपकी कितनी जाती है, इसकी पौधे की ऊंचाई आपकी हो सकती है 140 से 160 सेंटीमीटर की ऊंचाई होती है। इसी वजह से क्या होता है, ये मध्यम आकार की होने की वजह से इसकी फसल काफ़ी कम ही गिरती है। बीज दर की बात कर लें तो एक किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से इसका बीज दर काफ़ी है। और तेल की मात्रा की बात करें तो सबसे ज़्यादा तेल मात्रा है इसके अंदर बयालीस से पैंतालीस परसेंट इसके अंदर तेल की मात्रा होती है। पानी की ज़रूरत कितनी होती है? तीन पानी की ज़रूरत इस वैरायटी को होती है, यानी तीन पानी में ये पक्के तैयार हो जाती है। इस लिस्ट में दूसरा नंबर आता है shaktivardhak कंपनी की ही एस वी जे एक सौ एक। ये भी Hybrids Seeds है, ये भी आपके काली सीड्स है और इसमें तेल की मात्रा काफ़ी ज़्यादा। इस वैरायटी को पकने में जो समय लगता है 125 से 130 दिन में ये पक्के तैयार हो जाती है। बुआई का समय क्या है इसके लिए? सितंबर से लेकर दिसंबर तक आप इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। अगेती और पछेती दोनों तरह की बुआई आप इस वैरायटी की कर सकते हैं। ऊंचाई की बात करें पौधे की, 120 से 130 सेंटीमीटर का पौधा होता है, यानी मध्यम आकार का पौधा होता है। मध्यम आकार का पौधा होने की वजह से फसल नहीं गिरती है। शाखाएँ की बात करें इस वैरायटी के शाखाएँ फुटाव शुरू से ही स्टार्ट हो जाता है, यानी जब पौधा स्टार्ट होता है तभी से ही फुटाव स्टार्ट हो जाता है। एक पौधे से हमें 18 से 20 शाखाएँ निकलती हैं। फलियों की बात करें, पौधे पर फलियाँ सबसे ज़्यादा आती है। एक शाखा पर पैंसठ से सत्तर फलियाँ आती हैं और एक पौधे से ढाई सौ से तीन सौ फलियाँ मिलती हैं। दाने की बात करें, एक फलियों से हमें बीस से तेईस दाने मिल जाते हैं। दाने काले, मोटे और चमकदार होते हैं। तेल की मात्रा इस वैरायटी के अंदर आती है बयालीस से चौवालीस परसेंट।
बीज दर की बात कर लें इस वैरायटी के अंदर तो एक किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से इस बीज का बीज दर रिक्वायर होता है। मौसम की बात करें तो पाला भी इस पर इस वैरायटी को काफ़ी कम लगता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें, ये रोग प्रतिरोधक क्षमता वाली किस्म है, यानी इसमें सफ़ेद अथवा रोग नहीं लगता है। पानी की बात करें तो इसकी फसल को यानी इस वैरायटी की फसल को तीन पानी की ज़रूरत होती है। उत्पादन की बात करें इस वैरायटी के लिए तो इसकी वैरायटी का उत्पादन होता है हमें चौदह से पंद्रह क्विंटल पर एकड़ हम इसका उत्पादन ले सकते हैं। तो ये थी दो वैरायटी काली सरसों की यानी हाइब्रिड काली सरसों की, जिसका बुआई करके आप बम्पर उत्पादन ले सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी वैरायटी है, काली वैरायटी है, यानी इसमें आपका रोग प्रतिरोधक क्षमता कम ही लगती है, फसल काफ़ी कम गिरती है। तो ये वीडियो आपको दोस्तों अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।